Hello and welcome to our channel Sangeeta teacher. बच्चों, आज हम अपने फिफ्थ स्टैंडर्ड हिंदी सुलभ भारती टेक्स्ट बुक का लेसन नंबर इलेवन मित्रता, इस लेसन का स्वाध्याय लर्न करेंगे। So are you ready? Let's start. Question number one, संवाद के अनुसार उचित जोड़ियाँ मिलाओ। फर्स्ट, छतरी तालाब के सामने रहता हूँ। आंसर अर्नाल्ड। पाठशाला के समीप रहती हूँ। आंसर तबस्सुम। मेरे पिताजी वकील है। आंसर विहंग। मेरी माताजी सरपंच हैं। आंसर क्षमा। क्वेश्चन नंबर टू, दिए गए पर्यायों में से सही उत्तर चुनकर लिखो। फर्स्ट, विहंग के पिताजी, ऑप्शंस हैं अच्छी बहस करते हैं, मज़ेदार चुटकुले सुनाते हैं, न्यायालय के किस्से सुनाते हैं। तो इसका आंसर है न्यायालय के किस्से सुनाते हैं। सेकंड, तबस्सुम की बुआ जी, तो ऑप्शंस है बचपन की बातें बताती हैं, ज्ञान विज्ञान की रोचक कहानियाँ सुनाती हैं, खाना पकाने की तरकीब सिखाती हैं। तो इसका आंसर है ज्ञान विज्ञान की रोचक कहानियाँ सुनाती हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। फर्स्ट, किन किन में मित्रता हुई? आंसर अर्नाल्ड, क्षमा, तबस्सुम और विहंग में मित्रता हुई। फ्रेंडशिप, मित्रता मतलब फ्रेंडशिप। सेकंड, अर्नाल्ड के घर में कौन कौन रहते हैं? आंसर अर्नाल्ड के घर में उसके दादाजी, माँ, पिताजी और छोटी बहन रहती है। थर्ड, अर्नाल्ड की माँ कहाँ और क्या काम करती है? आंसर अर्नाल्ड की माँ सरकारी अस्पताल में नर्स है। फोर्थ, कल किसका जन्मदिन है? जन्मदिन मतलब आपको पता होगा, बर्थडे। आंसर कल क्षमा की बहन का जन्मदिन है। क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे लिखे वाक्य किसने कहे हैं? फर्स्ट, तुम सब ज़रूर आना। आंसर यह वाक्य क्षमा ने कहा है। सेकंड, आज से हम सब अच्छे मित्र हैं। आंसर यह वाक्य विहंग ने कहा है। तो यहाँ पर हुआ अपना ये लेसन कंप्लीट। तो ये वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगती हो तो इसे तुरंत लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए और अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट कर दीजिए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।